कैसे निकालते हैं, दूद सभी के गहरों में आता है और मलाई भी सभी निकालते हैं लेकिन मलाई से घी मनाना बहुती जिंजट वाला काम हो जाता है हम सभी के लिए कुछ खास बातों पर ध्यान दिया जाएगा कि हर सीजन में एक इस टाइप और अगर आपको यहां पर 10-12 दिन नहीं एक मैने के लिए मतलब 20-25 दिन आपको मलाई स्टोर करने तो फ्रीजर में स्टोर करें इसे मलाई एक दम फ्रेस रहती है अभी जो मलाई इसको एक बड़े बरतन में ट्रांसफर कर लेते हैं तिकि मलाई एक दम फ्रेस बिल्कुल भी खराब नहीं हुई है ना कोई इसमेल आ रही है बहुती बड़ी आ फ्रेस मलाई है मैं क्या कि 10-12 दिन की मलाई रहती है मैं मलाई से गी निकाल लेते हूं ज्यादा दिन तर इस्टोर नहीं करते हूं अगर कुछ पनियर वगर मिठाई बनानी हो तो मैं थोड़े ज्यादा अब मलाई के बरतने इनमें थोड़ा सा पानी ले ले लेंगे और अगरम कर लेंगे मतलब मुनगुना पानी करना है तो इसे बरतन बे साफ हो जाएंगे और क्या कि हम जब सर्दियों में घी बनाते हैं तो गुनगुना पानी यूश करना चाहिए ठंडा या चिल्ड़ वा अब जब भी भी बनाएं तो अगर फ्रीज में रखी है तो आप उसको दो तीन घंटे के लिए बहा निकाल दे उसके बात इससे घी बनाएं तो जल्दी निकल जाएगा तो इसके बाद में आपर ले रही इस टाइप की लोटी इससे फेटन बहती आसान हो जाता है तो अब अब ले लीजिए तो क्या है कि यह उपर से मतलब धारदार नहीं होता है तो इसको पकड़ना भी आसान होता है थोड़ा लंबा रहता तो इससे फेटना भी बहता असान रहता है तो आपके पास इस टाइप के जो भी बरतनों कुछ भी ले सकते हैं और क्या करेंगे कि एक इसको हम घुमाते जाएंगे और आप इसको एक ही डारेक्शन में घुमा होगे ना तो आसानी भी रहेगे और दोस्तों अगर आपने इसको ना कंटिन्यू फेट लिया मतलब बिना रुके तीन ने तो 100% टीन मिट में ही मलाई से घी निकल जाएगा पर यह पॉसिबल नहीं कि हम कंटिनी फेटते जाएं कि हाथ दर्थ करने लगी जाते हैं तो बस कुछ टाइम इसको रुकेंगे ऐसा ही करते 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 और में बता रहें कि 5-6 मिनिट लगने वाले जादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि मैं अकसर इसी टाइप से मतलब कोई इसा भी बरतन ले ले फेट नहीं झालते हैं जड़कें लगण से लिए यह घूना जोड़ती हैं अजितना पर इसा लोतो फेट करें अगी हैं नहीं से पिसके तरिम्य थार जाएं कर तो अबस्ते यह बास जी लगती हैं तो जादा वरतन बीन होते इसा ताइप से 2-3 मिर तक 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 क्रीमी टेक भोगी मतंसला है तो है 14 अहसम ज़दी लोधे मुझा रही हूं तो इसने यह जा लोड नहीं थो रहे चाल बादि च्रीम के वादा से क्रीमी जाता effective video बश्क कि आप थी कोमें और प्रेश लगता है थोड़ा समय में करके लाएज है कि हलके आतों में फेटे जा रहे है तो रहने थे अभरकियंदू करते हैं यह दोनों पभूत परिसान करते हैं कि अधे चिलो takes कि यह कॉछ मुट हो निअन्दर तो आपने हैं उसको निटहल से से चलता है घाइगा अठीश को पर. तो उसके पाद बस एक मिनिट के लिए और उसके से मैस कली चेगा तो यह देखे बढ़िया से मक्षन निकलने लग गया है मतलब निकली गया है तो अब इसमें थोड़ा सा गुन गुना पानी ज्यादा नहीं मतलब हल्का सा गुना पानी यह करेंगे ताकि अच्छे से एक बाओ निकल जाए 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 पानी तो तो तौड़ा दूल सा जाता है वो तो इस पोड़ा फेट लेंगे अलका सब्सक्राइब लोटी को साफ कर लेंगे और आथों काम से जोई नहीं सकता है क्या कि सर्दियो के दीन है तो इसलिए मैं बरतन का इस्तामल कर जूं नहीं त कि बहुत तो तो फ्रत बरतन को जाता है कि तो बाकि मुझे हाथ से भीटना यह लगता है और अगर अब चाहिए ना तो जिस बरतन अपगर बाइप गही गरम करते हूं उसी बरतन में मलाई डाले उसी में घी मकखन निकाल लें ज्यादा बरतन भी नहीं होते मतलब ईक ज्वर सब्सक्राइब करें तो पर जिंजट वाला काम हो जाता है और अगर आप कांटिन्यू यह काम करोगे ना इसी पर फोकस करके कि मलाई सब्सक्राइब बना के अथना है हमको 15-20 मिट लगेंगे ज्यादा टाइम नहीं लगता है वह तो कोई किया कि रुक रुक करते हैं तो तो पर एक हमस परिखें सब्सक्राइब हो जाता है है यह नससे नेकाल ले निकाला कि सब्सक्राइब अब घ्र है निकाला कि वे शॉत्करीत में अगर पशह नगछा अगर आपको वीडियो जरा भी पसंद आ रहा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा तो चलिए सारी मखन को में इसी टाइप से निकाल लेंगे मेरी बैटी फिर से आ गई दोबारा कि ममा में भी करना है इसे उसको बहुत सोग है काम करने का पढ़ने का मत बोलो इनको बस कुछ काम करो ना ऐसे तो फटाक से आ जाते हैं कि मुझे भी करना है तो यह देखिए मैं साराई घी निकाल लिया गड़ाई में अभी जो दूद प मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं तो इसको तुम्हें साइड में रख दियों अभी तो बस अब कड़ाई को चड़ाते हैंगे इस पर और फटाफट से बना लेते हैं तो भी आपर घी जैसा ही मेल्ट हो जाएं मतलब अच्छे से यह मेल्ट हो जाता है और जब यह उफान तो आप में बताने चाहरी है कि आपका घी फटाफट से बन जाएगा इसके अंदर जो चाहाज यह दूद रहता है यह फटाफट फट जाएगा और जल्दी पक जाएगा मतलब यह उफान पर आता है उसी स्टेज पर आपको लेना है यह पर हाफ निम्बू स्लाइस एक नि तो आपको नहीं दिखा दे लेकिन मुझे रियल में यह पर यह दूद फट गया है और निम्बू का जूद आले से क्या होता है कि जो इगी उफान प्याता है यह भी नहीं प्याता है मतलब बेवी स्लो हो जाता है कडाई से बाहर या जो भी बढ़ताने उसके बाहर नहीं मेणा अला कि भी इँ आफल नहीं प्याता है कि घीए की सेलफ लायट भी बढ़ जाती है कभी कभी क्या होता है कि हम साई से पका नहीं पाते ना तो घी हो पर अपुन से बादो अगर अच्छे से नहीं पकाया तो जरूर खराब होगा अगर आपने इसको अच्छे से पका लेते हैं तो घ्राब नहीं होता है और सर्दियों का गी तो वैसे भी दानेदार बनकर होता है और ऐसा करने से क्या होगा कि एक गुस्बदार भी बनेगा नीमू डालने से कोई टे ईयां प सब्सक्राइब लगवग मुझे ना तीन-चार मिन्त होगए और अब देख सकते हैं कि अच्छे से घरम करें इस बाता धियान चेह कि जले नहीं जर नहीं और बात में खाओ तो टेष्टि नहीं आए घ्रम कर देख जो अजि़ना है जिकना गीशक्षा पकाई को अ यहांपर घी नहीं जलता है इसा मेरा मानना है तो यहां पर में इस तुर्ण भागा लियू अगर अगर आपको मिठाई बनाने तो इसको फोड़ा ब्राउन लाइट कलर कर रखें तो फ्रेंड नियुक्ट नहीं कि अग्या एक तो इक तो इपने अग्याएंक रागत थी तो और आपको मेरी वीडियो अगर जरा भी पसंद आए तो लाइक से जरू कर दीजेगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्साइब कर दीजेगा तो यह हमारा देशिगी बन करके तयार हो गया है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐसे ही दिल्चस्प वीडियो में तब त